गाइस मूवी की स्टार्टिंग में पांच कॉलेज स्टूडेंट्स को दिखाया जाता है जो कि एक रैली में भाग लेने के लिए वर्जीनिया के जंगलों में जा रहे थे, क्योंकि उनके पास कोई व्हीकल नहीं था, वो लोग पैदल ही चल रहे थे, इसलिए वो रास्ते में आते जाते लोगों से काफी लिफ्ट मांगने की कोशिश कर रहे थे और बहुत मुश्किलों के बाद फाइनली एक बंदा उनको लिफ्ट देता है जो कि उन्हें गैराज तक पहुंचा देता है। फिर जहां कॉल और बॉनी नाम के दो बंदे उस गैराज के ऑनर से मिलते हैं और गाड़ी खरीदने के लिए उससे पूछने लग जाते हैं, लेकिन बोनी का रंग काला था, सो इसलिए गैराज के ऑनर को वो बिल्कुल पसंद नहीं आता है और बोनी को भी ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, इसलिए वो वहाँ से चला जाता है। जहाँ पर कॉल को भी ये बात पसंद नहीं आती कि उसने उसके दोस्त के साथ इस तरह रिएक्ट किया, जिससे कि वो गैराज के ऑनर को समझाने की कोशिश कर रहा होता है। फिर जहाँ गैराज का ऑनर उसे ये कहता है कि उसके पास सिर्फ एक ही गाड़ी थी जो कि उसने थोड़ी देर पहले एक दूसरे बंदे को दे दी है और इसलिए वो उनकी कोई हेल्प नहीं कर सकता है। फिर गाइस तभी वहाँ पर वही बंदा आ जाता है जिसका नाम क्विंटन था और उसी ने उस गैराज के ऑनर से वो गाड़ी खरीदी हुई थी। और जैसे ही उसे पता चलता है कि वो लोग वॉशिंगटन डीसी जाने के लिए गाड़ी ढूंढ रहे हैं तो वो उन्हें अपने साथ चलने के लिए कहता है, लेकिन कॉल उसे मना करता है क्योंकि वो अनजान था और वो उनसे लिफ्ट नहीं लेना चाहता था। लेकिन जब क्विंटन इंसिस्ट करने लग जाता है कि वो उनकी हेल्प करना चाहता है तो वो उसके साथ चलने के लिए रेडी हो जाता है। जहाँ थोड़ी दूर जाते ही गाड़ी बंद हो जाती है और उसमें से धुआं निकलने लगता है, जिससे कि वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं और वो लोग उसे ठीक करने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन वो उसमें पूरी तरह से नाकामयाब होते हैं। जिसके बाद क्विंटन उन सबको बताता है यहाँ पास में ही एक फार्म हाउस है जहाँ पे इस गाड़ी को ठीक वो लोग कर सकते हैं, लेकिन रायना उन्हें वहाँ जाने से मना करती है, पर कोई भी रास्ता न होने के कारण वो सब लोग वहाँ पे जाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। जहाँ पहुंचकर वो वहाँ के ऑनर को बुलाने लग जाते हैं, लेकिन वहाँ पे उन्हें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता क्योंकि आसपास कोई भी नहीं था, जिससे कि उन्हें लगता है कि शायद ये जगह खाली है और इसलिए वो लोग अंदर जाके रहने लग जाते हैं। जहाँ रात हो जाने की वजह से उन्हें फार्म हाउस में रुकने का फैसला करना पड़ता है। फिर हमें उस फार्म हाउस के ओनर को दिखाया जाता है जो कि डाइनिंग टेबल पे खाना खा रहे होते हैं और यहाँ पर उनके साथ एक बंदा भी होता है जिसके दिमागी हालत थोड़ी ठीक नहीं थी और उसका नाम बडी था। और वहीं दूसरी तरफ एक हॉस्पिटल में एक डॉक्टर एक लड़की का ऑपरेशन कर रही होती है। वहीं ट्रिस जो कि सिंगल थी और उसका कोई बॉयफ्रेंड नहीं था, वो वो क्विंटन के साथ अकेली होती है और वहाँ बहुत ज्यादा ठंड थी, इसलिए क्विंटन ठंड से बचने के लिए स्मोक कर रहा होता है, जहाँ वो ट्रिस को भी स्मोक के लिए देता है, जहाँ वो धीरे धीरे काफी करीब आने लग जाते हैं, जिससे कि ट्रिस उसे अट्रैक्ट होने लग जाती है, लेकिन वो इससे साफ इनकार कर देता है और वहाँ से उठकर चला जाता है। और जैसे ही क्विंटन बाहर खड़ा होता है तो उसे एक ट्रक दिखाई देता है, तो फिर वो कॉल और उसकी गर्लफ्रेंड जॉर्डन के पास जाता है और उन्हें बताता है कि उसने फार्म हाउस के बाहर एक ट्रक को देखा है, जिसके बाद वो उस ट्रक को चेक करने के लिए जा ही रहे होते हैं, लेकिन फार्म हाउस के चारों तरफ तार लगी हुई थी और उसकी वजह से जॉर्डन का हाथ उस तार पे लग जाता है, जिससे कि उसे बहुत जोर का झटका लगता है और वो वहीं पे जमीन पे गिर जाती है और उसके हाथ भी बहुत बुरी तरह से जल जाते हैं, जिस पर क्विंटन उसकी हेल्प करता है और उस पे कपड़ा लगाता है और वहाँ से उसे वापस ले जाता है। फिर जब वो अगली सुबह उठते हैं तो वहाँ पे उन्हें बड़ी दिखाई देता है, जहाँ कॉल उसके पास जाकर उससे बात करने की कोशिश कर ही रहा होता है, लेकिन बडी उस पर हैमर से अटैक करने लग जाता है। तो बूनी उसे बचाने की कोशिश करता है, जिससे कि वो एक दूसरे को बहुत बुरी तरह से मारने लग जाते हैं कि तभी वहाँ पर क्विंटन और बडी की माँ आ जाते हैं, जो कि उन दोनों को लड़ने से रोकते हैं। फिर जहाँ बड़ी की माँ इन सारी हरकतों के लिए उन लोगों से माफी मांगती है और साथ ही वो ये भी कहती है कि बडी का दिमाग अभी पूरी तरह से विकसित नहीं हुआ है, वो एक बच्चे की तरह ही रिएक्ट करता है और वो लोगों से ज्यादा मिलता जुलता भी नहीं है और इसलिए उसने ऐसा किया। और साथ ही सॉरी बोलते हुए वो उन्हें ब्रेकफास्ट भी इनवाइट करती है, क्योंकि वो लोग बहुत ही ज्यादा भूखे थे और उनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था, तो इसलिए वो लोग तैयार हो जाते हैं। और इस दौरान हम ये देख पाते हैं कि हथौड़ा लगने की वजह से कॉल की नाक बहुत ही बुरी तरह से जख्मी हो गई थी, उसे बहुत ज्यादा खून बह रहा था। और जैसे ही वो लोग ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं तो ट्रिस कहती है कि उसे यहाँ पे कुछ ठीक नहीं लग रहा है और उन्हें यहाँ से जाना चाहिए, जहाँ उसके दोस्त उसकी बातों को इग्नोर मारने लग जाते हैं और कोल उसे दिलासा देता है और साथ ही ये भी कहता है कि वो लोग ट्रक को ठीक करके वहाँ से निकल सकते हैं। और फिर उसके बाद वो जॉर्डन के साथ में बड़ी से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पे बड़ी उनसे काफी अच्छे से पेश आ रहा होता है और उसे जॉर्डन काफी अच्छी लगती है, तो इसलिए वो जॉर्डन को दोस्ती करने के लिए उसे एक छोटा सा टॉय देता है जो कि काफी ज्यादा क्यूट था, जिससे कि वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। और वहीं दूसरी तरफ क्विंटन और ट्रिस को दिखाया जाता है, जहाँ पे क्विंटन अपनी रात की गलती के लिए ट्रिस से माफी मांग रहा होता है, लेकिन ट्रिस उससे काफी ज्यादा गुस्सा थी और वो कहती है कि अब उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कुछ भी बोले। और वहीं जॉर्डन रायना को ये बता रही होती है कि बडी ने उसे एक गिफ्ट दिया है जो कि उससे दोस्ती करना चाहता था, तो इस बात का मजाक उड़ाते हुए रायना उससे कहती है कि उसका दिमाग तो विकसित ही नहीं है और वो बच्चों की तरह रिएक्ट करता है और तुम पागल आदमी से दोस्ती करोगी। और फिर हमें उस लड़की को दिखाया जाता है गाइस जिसका ऑपरेशन चल रहा होता है, जहां उसके पैर कटने की वजह से डॉक्टर उसका बैंडेज कर रहे होते हैं। और वहीं दूसरी तरफ ट्रिस बड़ी की मॉम से जाकर मिलती है और उनसे वॉशरूम के बारे में पूछने लग जाती है, जहां वो उसे कहती है कि उनके घर का वॉशरूम काफी गंदा है और वो नहीं चाहती कि उनके मेहमान उस वॉशरूम को देखें और इसलिए वो उसे फार्म हाउस के पीछे वाले वॉशरूम में जाने के लिए कहती है, जो कि एकदम साफ था उसके अकॉर्डिंग। और वहीं जब पॉल और जॉर्डन ट्रक ठीक कर रहे होते हैं कि तभी उनके पास रायना पहुंचती है, जो कि उनसे बूनी के बारे में पूछने लग जाती है, क्योंकि वो नहीं मिल रहा था तो वो तीनों मिलकर उसे ढूंढने लग जाते हैं। जैसे ही ट्रिस फार्म हाउस के पीछे वाले वॉशरूम में जाती है, वहाँ पर एक ऐसा कमरा था जहाँ पे गाइस चारों तरफ खून लगा हुआ था और वहाँ पर उसे एक डायरी मिलती है जिसमें कि इंसानों के बॉडी पार्ट को ऑर्डर में लगा कर रखा हुआ था, जिससे उसे पता चल जाता है कि इनकी फैमिली इंसानों के बॉडी पार्ट्स को बेचती है उन्हें काट कर, जहाँ वो काफी ज्यादा डर जाती है। लेकिन उसी टाइम पे बड़ी वहाँ पे पहुंच जाता है, वो उसे समझाने की कोशिश करती है लेकिन वो नहीं मानता और हथौड़े से उस पर अटैक करता है और उसके चेहरे को बहुत बुरी तरह से जख्मी कर देता है, जिससे कि वो बेहोश हो जाती है। फिर जहाँ वो एक हाइड्रोलिक बेड में उसके हाथ जंजीरों से बांध देता है और उसका गला बहुत ही बेरहमी से बहुत बुरी तरीके से काट देता है, जिससे कि उसे काफी दर्द हो रहा था। Literally guys that scene was too horrible, जिसके बाद बडी एक एक करके उसके सारे अंगों को काट कर अलग अलग करने लग जाता है और साथ ही वो उन्हें एक बॉक्स में भी रख रहा होता है, जिससे ये पता चलता है कि वो बॉक्स किसी डीलर को बेचेगा। और बड्डी की माँ ने क्रिस को फार्म हाउस के पीछे इसलिए भेजा था जिससे कि बडी उसे मारकर उसकी बॉडी पार्ट्स को निकाल सके, जहाँ वो उसकी बॉडी की सारी स्किन को बहुत बुरी तरह से निकाल लेता है और हर तरफ सिर्फ खून ही खून था। वो उसका सर पूरी तरह से काट देता है और उसे एकदम अलग कर देता है। फिर सीन यहाँ से रायना और बुनी की तरफ शिफ्ट होता है, जो कि फार्म हाउस में घूम रहे होते हैं, जहाँ बड़ी की मॉम उन्हें मिलती है और वो कहती है कि अगर तुम्हें किसी को भी कॉल करनी है तो तुम फार्म हाउस के पीछे वाले घर में चले जा सकते हो, क्योंकि फोन वहीं पर रखा हुआ है। जिससे कि गाइस ये पता चल रहा था कि वो उन दोनों को भी वहाँ पे फंसाना चाहती थी। लेकिन इस बात पर बुनी कहता है कि उन्हें किसी की जरूरत नहीं है क्योंकि वो जल्दी यहाँ से निकलने वाले हैं। और ये सुनकर उसकी मॉम को काफी गुस्सा आता है और वो कहती है कि तुम यहाँ से नहीं जा सकते जब तक मैं नहीं चाहती। और उससे पहले कि वो कुछ समझ पाते वो अपनी गन निकालकर बुनी पर शूट कर देती है, जिससे कि उसका एक पैर बहुत बुरी तरह से कट जाता है और वो वहीं पे गिरकर तड़पने लग जाता है, जिससे कि रायना बहुत ज्यादा डर जाती है और वो रोने लग जाती है और उसकी मॉम उस पर भी अटैक करके उसको बेहोश कर देती है। और वहीं दूसरी तरफ क्विंटन फिर से उस बंदे से मिलता है जिसने उसे गाड़ी दी थी, यानी कि गैराज का ऑनर। और गाइस हमें यहाँ पे ये पता चलता है कि क्विंटन उन सब लोगों से मिला हुआ है, वो भी इंसानों के बॉडी पार्ट्स को खरीदता और बेचता है। जहाँ गाइस ये भी पता चलता है कि वो गैरेज इसलिए गया था क्योंकि वो वहाँ के ऑनर को एक पैर और इंसान की चमड़ी का ऑर्डर देना चाहता था, लेकिन उसने इसके लिए मना कर दिया था और उन पांच दोस्तों को उसके साथ में भेज दिया था, यानी कि उन सबको इस फार्म हाउस में फंसाने वाला कोई और नहीं बल्कि वो गैरेज का ऑनर ही था। और वहीं दूसरी तरफ जब बडी क्रिस के बचे हुए बॉडी पार्ट्स को पिग्स को खिला रहा होता है तो जॉर्डन उसे देख लेती है और वो बहुत ज्यादा डर जाती है और कॉल और क्विंटन को सारी चीजों के बारे में बताने लग जाती है और वहाँ से जल्द से जल्द निकलने के लिए कहती है। लेकिन यहाँ क्विंटन ऐसे रिएक्ट कर रहा होता है जैसे कि उसे तो इन सब चीजों के बारे में पता ही नहीं है और वो बहुत ही ज्यादा इनोसेंट है। और जैसे ही वो लोग वहाँ से निकलने के लिए दरवाजा खोलने की कोशिश करते हैं तो गेट उनसे नहीं खुलता क्योंकि उनका दरवाजा किसी ने बाहर से लॉक कर दिया था, जिससे कि वो बहुत ज्यादा डर जाते हैं और वहाँ से निकलने के लिए कोई दूसरा रास्ता ढूंढने की कोशिश करते हैं। और फिर जब बोनी और रायना होश में आते हैं तो वो देखते हैं कि उन्हें वहाँ पर बांध कर रखा गया है। लेकिन जब बोनी बड़ी को देखता है तो उसे ऐसा लगता है कि वो उसकी हेल्प करेगा, जहाँ वो उसे मदद मांगने लग जाता है। और जैसे ही वो रायना के पास आता है तो बोनी को लगता है कि वो उसे खोलने जा रहा है, जिसके बाद हम कॉल और बाकी लोगों को देखते हैं जिन्हें बाहर निकलने का रास्ता तो मिल गया था और उन्हें बाहर निकलते ही क्विंटन उनसे ये बोल रहा होता है कि वो अब उनके साथ नहीं जा सकता क्योंकि उनके कारण वो यहाँ पे फंस गया है। यानी कि गाइस वो पूरी तरह से झूठ बोल रहा था क्योंकि वो तो उन सबसे ही मिला हुआ था। और वहीं दूसरी तरफ बड़ी रायना के सर को चाकू से पूरी तरह से खोल देता है, जिसे देखकर बूनी बहुत ज्यादा डर जाता है और चीखने चिल्लाने लग जाता है। लेकिन बड़ी उसकी तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देता और वो अपने काम में लगा हुआ होता है। वो रायना के पेट को बहुत बुरी तरह से फाड़ देता है और उसके अंदर का सारा माल निकाल लेता है। And literally guys this scene was too disturbing, जिसे देखकर बोनी बहुत रोने लग जाता है क्योंकि वो अपनी गर्लफ्रेंड को बचा नहीं पा रहा था। जहाँ बड़ी की माँ और उसकी नानी भी पहुंच जाते हैं और जब बड़ी की माँ उसे रोते हुए देखती है तो वो कहती है कि भगवान ने हम सबके लिए कुछ ना कुछ प्लान करके ऑलरेडी रखा हुआ है, क्योंकि वो टूटे हुए दिल से बहुत ही सुंदर चीजें बनाता है, तो इसलिए तुम्हें नहीं रोना चाहिए। और ये सुनकर बोनी को रायना के साथ बिताए हुए सारे खूबसूरत और अच्छे पल याद आ रहे होते हैं, क्योंकि वो आखिरकार उसकी गर्लफ्रेंड थी। जहाँ उसी समय बड़ी की माँ को ऐसा लगता है कि कोई उन्हें बाहर से देख रहा है और जब वो देखने के लिए बाहर जाते हैं तो उसे वहाँ पे जॉर्डन मिल जाती है, तो वो उसका गला दबाने की कोशिश करती है, लेकिन कॉल उसे छुड़ा कर उसे वहाँ से भागने के लिए कहता है और इस बात से उसकी माँ को बहुत गुस्सा आता है और वो अपनी बेटी को बुलाती है, जहाँ वो उनसे कहती है कि इन लोगों ने तुम्हारी माँ को मारा है, जिससे कि बड़ी को बहुत गुस्सा आता है और वो कॉल को पकड़कर उसे मारने लग जाता है। लेकिन इसी दौरान जॉर्डन वहाँ से भाग जाती है, जहाँ कॉल जमीन पर पड़ा हुआ एक चाकू उठाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी नानी उस चाकू को अपनी व्हील चेयर से दबा लेती है और अपनी स्टिक से उस पर अटैक करती है, जो कि गाइस कोई नॉर्मल स्टिक नहीं थी बल्कि एक इलेक्ट्रिक स्टिक थी, जिससे कि इलेक्ट्रिक शॉक लगता था और वो उसे वहीं पर मार देती है, जिससे कि कॉल वहीं पे करंट लगने के कारण मर जाता है। जिसके बाद वो लोग जॉर्डन का पीछा करने लग जाते हैं, जिससे वो बचते हुए वापस कॉल को बचाने के लिए आती है फार्म हाउस, लेकिन तब तक कॉल मर चुका था, जिससे वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है और एक ट्रैप में गलती से गिर जाती है और उसके सीने में एक लकड़ी घुस जाती है कि तभी वहाँ पर वही ट्रक आती है जिससे कि वो लोग उसका पीछा कर रहे थे। तो वो भागती हुई अंदर सूखी घासों में जाके छिप जाती है ताकि उसे कोई देख ना पाए। जिसके बाद वो सब मिलकर उसे ढूंढने लग जाते हैं कि तभी नानी की नजर वहाँ पर पड़े खून पे पड़ती है और वो अपना दिमाग लगाती हुई उन्हें पता चल जाता है कि वो वहीं पर छुपी हुई है और वो सूखी घासों के बीच में अपनी स्टिक से उस पर अटैक करने की कोशिश करती है, लेकिन जॉर्डन बहुत ही चालाकी के साथ उसकी छड़ी को पकड़ लेती है और उल्टा उसे ही मारने लग जाती है, पर नानी उसे गिरा देती है और उसे मारने की कोशिश करने लग जाती है। लेकिन उसी समय जॉर्डन व्हील चेयर में रखे हुए हैमर को उठाकर उस पर अटैक कर देती है और उसे वहीं पर मारकर उसके सर को बहुत बुरी तरह से कुचल देती है। लेकिन उसके बाद वो वहाँ पे बेहोश हो जाती है क्योंकि उसका बहुत सारा खून बह चुका था। फिर थोड़ी देर बाद बडी वहाँ पर आता है और उसे ले जाकर बांध देता है, जिसके बाद जब जॉर्डन को होश आता है तो वो खुद को बंधा हुआ देखती है और बहुत ज्यादा निराश होकर रोने लग जाती है। और इसी समय बड़ी को उसकी पॉकेट में वही छोटा सा टॉय मिलता है जो कि उसने दोस्ती करने के लिए उसे दिया हुआ था, जिसे देखकर उसका दिल पिघलने लग जाता है और उसका इरादा बदल जाता है और वो उसे बचाने के लिए पैदल ही उठाकर उसे दूर लेकर जाने की कोशिश करता है, जिससे कि उसकी फैमिली उन्हें ना पकड़ सके। लेकिन तभी गाइस क्विंटन वहाँ पर आ जाता है और पीछे से उस पर अटैक करता है, जिससे कि बड़ी वहाँ पर बंधे हुए फेंस में टकरा जाता है क्योंकि वहाँ पे एक करंट लगा हुआ था और इस कारण वो वहीं पे मर जाता है। फिर सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर डॉक्टर के पास क्रिस का वही पैर पहुँचता है जिसे कि बडी ने काट कर पैक किया हुआ था, जिसे डॉक्टर उसी लड़की के पैर में जोड़ने वाले होते हैं, जिसे हमें ये पता चल जाता है कि उन लोगों ने ही बडी और उसकी फैमिली को पैर और बाकी के शरीर का ऑर्डर दिया हुआ था। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जॉर्डन के पास गैरेज का ऑनर पहुँचता है और उसे उठाकर अपनी गाड़ी में बिठाकर लेकर जाने लग जाता है। तो उसे लगता है कि वो उसे बचाने के लिए आया है, लेकिन फिर हम गाइस ये देख पाते हैं कि क्विंटन भी उसकी गाड़ी में मौजूद था और इस समय वो बहुत ज्यादा दुखी था क्योंकि गाइस बडी कोई और नहीं बल्कि उसका सगा भाई था और उसने अपने हाथों से ही अपने भाई को मार दिया था क्योंकि वो जॉर्डन की मदद कर रहा था और वो लोग उसे अपने साथ में लेकर जा रहे होते हैं, जिससे गाइस ये साफ साफ पता चल रहा था कि उनमें से अब कोई भी जिंदा नहीं बचा है। एंड गाइस इसी के साथ इस मूवी का दी एंड हो जाता है।